हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और Gadgets To Use के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज का वीडियो इन Chinese Apps के बारे में जो कि बैन होती जा रही हैं बहुत सारी, और रिसेंटली जो कि यहाँ पे सुनने में आया है वो है PUBG. जी हाँ, PUBG रिसेंटली बैन हुआ है और ये ऐप बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ऐप है। ये एक्चुअली में एक Game है जो कि अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, वैसे तो आप जानते ही होंगे। और ये ऐप क्यों बैन हुई है? क्योंकि इस ऐप के ऊपर भी ये इल्ज़ाम लगा है कि ये डेटा जो है चोरी करती है यहाँ से इंडियन यूज़र्स का और वो चाइना पहुँचाती है। और इंडियन गवर्नमेंट के हिसाब से ये ऐप एक रिस्की ऐप है जिसकी वजह से नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट हो सकता है फ्यूचर में या फिर अभी करंट में, क्योंकि अभी हमारी चाइना के साथ थोड़ी तनाव वाली स्थिति चल रही है। लद्दाख के बॉर्डर पर दुनिया भर की एक्टिविटीज़ हो रही हैं जिसमें चाइनीज़ जो है कहीं ना कहीं हमारे एरिया में घुसने की कोशिश कर रहे हैं और हम लोग उस तरह से जवाब दे रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये Chinese Apps एक्चुअली में किस तरह से किस तरह का डेटा चुराती हैं आपका, और वो डेटा चुरा के वो क्या कुछ कर सकते हैं, ये सारी बातों को जवाब दूंगा। और बाकी आपके जो भी क्वेरीज क्वेश्चंस हैं उन सबको आंसर करने की कोशिश करूंगा। अगर कुछ रह जाए तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। और सबसे पहली बात यह है कि PUBG Banned क्यों हुआ और टिकटॉक बैन क्यों हुआ, क्योंकि इन ये डेटा लीक करने का इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया, लेकिन ये किस तरह का डेटा कलेक्ट करते हैं। तो ये एप्लीकेशन कलेक्ट करती हैं आपके फ़ोन के ऊपर जो आपका प्रोफाइल फ़ोटो होता है, आपका एज, आपका फ़ोन नंबर, आपके फ़ोन के कॉन्टैक्ट्स, आपका वाईफाई का सिग्नल, आपके फ़ोन की बैटरी का परसेंटेज भी, और ये सारा डेटा सब कुछ जो आपके फ़ोन के बारे में है, फ़ोन के अंदर जो भी आप एक्सेस देते हैं, कैमरा एक्सेस देते हैं, तो फोटो गैलरी, सब कुछ जो है ये एक्सेस करते हैं। और वो एक्सेस करने के बाद उस डेटा के बेसिस पे ये प्रोफाइलिंग करते हैं और फिर आपको एड सर्व करते हैं। अब यहाँ तक मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत वाली बात है, और ये एक्चुअली बड़ी कंपनीज भी करती हैं जैसे फेसबुक एंड गूगल, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे इसलिए आ जाती है इन चाइनीज़ कंपनीज के साथ क्योंकि ये चाइनीज़ कंपनीज चाइनीज़ गवर्नमेंट को ये डेटा सप्लाई करते हैं, क्योंकि इनके एग्रीमेंट में, इनके जो बेसिकली फॉर्मेशन में ये क्लॉज है कि कोई भी चाइनीज़ कंपनी को पूरा डेटा शेयर करना पड़ेगा चाइनीज़ गवर्नमेंट के साथ। तो मान लीजिए फ्यूचर में हमारे साथ चाइना की कुछ लड़ाई हो जाती है और उस केस में चाइना गवर्नमेंट उस डेटा को यूज़ करके हम पे कुछ साइबर अटैक प्लान कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ है एक डेंजरस चीज़ है, इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट ये सब चीज़ें ना हो, इसीलिए Chinese Apps को यहाँ से भगा रहे हैं, लिटरली भगा रहे हैं। अब कुछ लोग यहाँ पे पूछते हैं कि क्यों सिर्फ Chinese Apps को ही एक तरह से बैन किया जा रहा है, बाकी और कंपनी जो हैं जो दूसरे देशों से आती हैं वो भी तो हमारा डेटा लेती हैं। तो ऐसे में मैं आपको बता दूं, क्योंकि यहाँ पे चाइना में इस तरह का रूल है कि चाइनीज़ कंपनीज को वो डेटा शेयर करना है चाइनीज़ गवर्नमेंट से, बाकी और कंट्रीज़ में ऐसा कोई रूल नहीं होता है। इसका एग्जाम्पल एप्पल है। तो एप्पल के केस में क्या हुआ था, एक फ़ोन था जिसके अंदर कुछ कॉन्फिडेंशियल डेटा था और उस केस में वो यूज़र का डेटा था। और यहाँ पे यूएस गवर्नमेंट ने एप्पल को रिक्वेस्ट किया था कि वो इस फ़ोन को अनलॉक करके उनको दे दें ताकि वो डेटा एक्सेस कर पाएँ, लेकिन Apple can say no in this case. तो यूएस कंपनीज बेसिकली इस तरह से गवर्नमेंट को नो बोल सकती हैं अगर वो यूज़र प्राइवेसी वाला डेटा है, और उस केस में अगर वो नेशनल थ्रेट नहीं है तो डेफिनेटली उस चीज़ को वो मना कर सकते हैं। लेकिन चाइना में यहाँ पे कोई सवाल जवाब ही नहीं है। वहाँ पे अगर चाइनीज़ गवर्नमेंट ने डेटा मांगा तो आपको वो डेटा देना ही पड़ेगा, चाहे वो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट हो या नहीं हो, आपको वो डेटा शेयर करना पड़ेगा और सारा डेटा आपको चाइनीज गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। अब PUBG के बैन होने से पहले PUBG ने अपने मोबाइल सर्वर जो है इंडिया में मूव किए थे, और वो इसीलिए क्योंकि उन्हें लग रहा था कि फ्यूचर में उनके ऊपर भी बैन लग सकता है, क्योंकि इससे पहले जो भी डेटा PUBG के अंदर होता था वो सारा जो है चाइनीज सर्वर पे जाता था, और ऐसे में ये चीज़ जो है गलत है। अब एक तरह से देखा जाए तो PUBG किस तरह का डेटा आपसे कलेक्ट करती है। जब आप Game खेलते हैं तो आप माइक ऑन करते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, तो वो पूरा का पूरा ऑडियो जो है सारा डेटा वहां जा सकता है। साथ ही साथ PUBG खेलते हुए जब आप फेसबुक या फिर गूगल अकाउंट का एक्सेस देते हैं तो गूगल अकाउंट का जो भी इंफॉर्मेशन है वो वो एक्सेस कर सकते हैं एक लिमिट के अंदर, तो वो डेटा भी उनके पास चला जाता है। तो एक तरह से सारा डेटा आपका जो है PUBG के सर्वर्स पे चला जाता है और उस डेटा को यूज़ करके उसको माइन करके बहुत कुछ किया जा सकता है जो कि आपके और हमारे लिए बहुत खतरनाक हो सकता है। अब आप लोगों में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि शायद PUBG खेलते होंगे और उनके लिए बैड न्यूज़ है, तो डेफिनेटली ये बैड न्यूज़ तो है, लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि ये अच्छे के लिए हो रहा है। PUBG जैसे Game की वजह से बहुत ज़्यादा एडिक्शन यंगस्टर्स के बीच में आया है और उनकी वजह से उनकी पढ़ाई को भी प्रॉब्लम हुई है और साथ ही साथ पेरेंट के साथ भी उनके तनाव बढ़े हैं। बहुत से बच्चे लोग डिप्रेशन की तरफ गए हैं PUBG की वजह से, क्योंकि वो चिकन डिनर नहीं ला पाते हैं या फिर अच्छे से खेल नहीं पाते हैं PUBG. बहुत से ऐसे भी इंसिडेंट हुए हैं जिसमें सुसाइड हुए हैं, यानी कि बच्चों ने सुसाइड किया इसी डिप्रेशन में आके कि PUBG वो खेल नहीं पा रहे हैं ठीक से, या फिर और कोई वजह है जो कि PUBG से रिलेटेड है। और एक ऐसा इंसिडेंट भी सामने आया था जिसमें एक बच्चे ने अपने माता पिता के पूरे सेविंग अकाउंट जो है खाली कर दिए, 16 लाख रुपए PUBG के अंदर लगा दिए, और वो एक अपने आप में एक ऐसा इंसिडेंट है जो कि हमें कुछ सिखाता है कि इस तरह की चीज़ों से हमें अपने यंगस्टर्स को दूर रखना है। अब देखा जाए तो ऐप्स को बैन करके ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। ये प्रॉब्लम तभी सॉल्व होगी जब हम अपनी फैमिलीज़ के अंदर अपने बच्चों को ये ध्यान देंगे कि वो क्या कर रहे हैं, कितना समय फ़ोन पे बिता रहे हैं, कितना समय वो लैपटॉप पे बिता रहे हैं। तो ये चीज़ हमें खुद देखनी होगी। लेकिन कहीं ना कहीं ये Chinese Apps इतनी ज़्यादा एडिक्टिंग होती हैं कि वो एडिक्शन इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि एक लेवल के बाद बच्चा आपकी बात सुनता ही नहीं है, और वो एक बड़ी प्रॉब्लम है। तो उस केस में अगर ये ऐप बैन हो भी रही है तो मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम की बात है। आप डेफिनेटली बाकी और ऐप्स इसकी जगह पे खेल सकते हैं, जैसे कि कॉल ऑफ ड्यूटी अगर आप चाहें तो खेल सकते हैं, हालांकि उसमें भी चाइनीज़ कंपनी टेंसेंट का कुछ शेयर है। इसके अलावा Free Fire है जो कि सिंगापुर बेस्ड Game है। तो ये दो ऑल्टरनेटिव्स आपके सामने अभी भी जो कि बैन नहीं हुए हैं। अब मैं बताता हूं कि टॉप फ्री ऐप्स के अंदर कैसा नंगा नाच पहले मचा हुआ था और अब वो कैसे बेहतर हो गया है। तो अगर आप गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और टॉप फ्री ऐप्स देखेंगे तो एक दो महीने पहले जब चाइनीज़ ऐप बैन नहीं हुई थी तो वहाँ पे 50% से ज़्यादा Chinese Apps तो थी, टॉप फ्री ऐप्स के अंदर थी, लेकिन आज के समय में वो सारी Chinese Apps वहाँ से हट चुकी हैं। लेकिन अभी भी तकरीबन 3 से 4-5 ऐप्स ऐसी हैं जो कि मेरे नज़र में आई हैं और उनमें से मैं दो ऐप्स का नाम आपको बता देता हूं जो कि Chinese Apps हैं लेकिन बैन नहीं हुई है। पहली ऐप जिली नाम की ऐप है, शायद आपने इसे इंस्टॉल भी किया होगा। तो जिली ऐप जो है बेसिकली टिकटॉक जैसी ऐप है, इसमें फ़न वीडियोस आपको देखने को मिलते हैं और ये ऐप शाओमी ओन करती है। जी हाँ, शाओमी की तरफ से ये ऐप है और ये बेसिकली चाइना में बनाई गई है और यहाँ पे लॉन्च की गई है और ये भी फ्यूचर में खतरा हो सकती है, हो सकता है ये भी बैन हो जाए फ्यूचर में, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ रडार इसके ऊपर नहीं आया है। एक और ऐप जो कि एम एक्स मास्टर है, वो ऐप भी अभी तक बैन नहीं हुई है और वो ऐप भी 50 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड है उसके, जिली के भी 50 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड है और ये भी एक चाइनीज़ ऐप है। इसको उसी डेवलपर ने बनाया है जिसने टिकटॉक की ऐप जो है बनाई है। तो वहाँ पे कोवाई करके एक है, वो उनकी खुद की ऐप भी बैन हो चुकी है, वो भी टेंसेंट की ही डेवलपर कंपनी है, तो वो उन्होंने बनाई है। तो यहाँ पे तकरीबन 3 से 4 ऐप्स ऐसी अभी भी हैं जो कि बैन नहीं हुई हैं और मुझे लगता है कि आपको इन ऐप से दूर रहना चाहिए क्योंकि फ्यूचर में ये ऐप भी बैन हो सकती हैं। और दोस्तों अब बात करते हैं कि क्या मैं इस डिसीजन को सपोर्ट करता हूं जो कि इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से आया है। मैं बिल्कुल सपोर्ट करता हूं डिसीजन को, क्योंकि इन्होंने ये जो बैन लगाया है उससे क्लियर सिग्नल वो लोग दे रहे हैं कि हम अपना डेटा जो है आपको लेने नहीं देंगे और फ्यूचर और अभी करंट दुनिया में डेटा ही सबसे बड़ा हथियार है। अब आपको वर्ल्ड वॉर, वर्ल्ड वॉर 3 जैसी चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी, अब आपको मिलेगी साइबर वॉर, क्योंकि डेटा से ही किसी भी कंट्री की पूरी ज्योग्राफी, वहाँ के सिटीजन्स क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, किस तरह से फ़ोन पे अपना समय बिताते हैं, वो सारी इंफॉर्मेशन जो है निकाली जा सकती है। और इसीलिए ये डेटा बहुत ही क्रूशल है और ये डेटा हमारे देश में ही रहे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ख़ास तौर से ऐसे देश जैसे कि चाइना वगैरह, इनके पास ये डेटा ना ही जाए तो अच्छा है, क्योंकि हमारी तरह वहाँ पर डेमोक्रेसी नहीं है, वहाँ पे एक डिक्टेटरशिप है जो कि सीसीपी पार्टी की है और ये जो पार्टी है ये कम्युनिस्ट पार्टी है, इसमें लोगों की तरफ से कोई भी सिलेक्शन नहीं होता है, ये लोग खुद अपना सिलेक्शन करते हैं और पूरे चाइना को रूल करते हैं और पूरे वर्ल्ड को कहीं ना कहीं अपनी पॉलिसीज़ और अपने तरीकों से झुकाने में पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे में हमें इन सब चीज़ों से बच के रहना चाहिए और इंडियन गवर्नमेंट ने इसी चीज़ से बचाने के लिए ये बेहतर डिसीजन लिया है मेरे हिसाब से, जो कि फ्यूचर में हमें और भी बेहतर तरीके से फ़ायदा देगा। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो के अंदर आपकी क्वेरीज, क्वेश्चंस क्लियर होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस तरह के और वीडियोस के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।